इसके बाद हम लोग चलेंगे कानपुर। कानपुर कानपुर में 5 जून अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह शुरू हुआ था। इसको पहले हम क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद कानपुर के बारे में बात करेंगे। तो देखिए 5 जून अठारह सौ सत्तावन मतलब कि जो आपका जो लखनऊ है, 4 जून अठारह सौ सत्तावन को यहां विद्रोह शुरू हुआ, तो लगभग उसी आसपास कानपुर में भी विद्रोह की शुरुआत होती है। तो सोचिए एक ही समय में दो अलग-अलग स्थानों पर, और इसी समय ना झांसी में भी शुरू हो जाता है। तो अंग्रेजों के हाथ पांव फूल जाते हैं कि भाई लखनऊ देखें कि कानपुर देखें कि झांसी देखें, इस टाइप से। अगर ना ये जो विद्रोह है अगर एक साथ शुरू हुआ होता, जैसे कि इकतीस मई डिसाइडेड था, तो शायद कुछ और ही बात होती। खैर ऐसा हुआ नहीं। तो देखते हैं कानपुर, कानपुर उत्तर प्रदेश में है ना कानपुर, तो यहां पर 5 जून अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह की शुरुआत होती है और कानपुर पर विद्रोहियों का अधिकार हो जाता है। यहां पर विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो नाना साहिब। कौन थे भाई नाना साहिब? तो ये अंतिम मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। देखिए क्या था, बाजीराव द्वितीय को अठारह सौ अठारह में दक्कन से कानपुर भेज दिया जाता है। कानपुर के निकट एक स्थान है बिठूर, यहां पर उनको एक छोटी सी जागीर दे दी गई थी बिठूर में, और साथ में पेंशन भी दिया जाता था। किनको? पेशवा बाजीराव द्वितीय को। अब जब अठारह सौ तिरपन में बाजीराव द्वितीय की मृत्यु हो जाती है तो जो उनको पेंशन दी जा रही थी वो नाना साहिब को नहीं मिलती है, बंद कर दी जाती है। तो नाना साहिब इससे क्रोधित हो जाते हैं और जब ये क्रांति शुरू होती है तो कानपुर में अपने आप को स्वतंत्र कर लेते हैं, विद्रोह कर देते हैं, खुद को पेशवा घोषित कर देते हैं कि भाई हम पेशवा हैं। सैनिक वैनिक भी सब उनका समर्थन करते हो, ठीक है आप ही हमारे पेशवा हो। और नाना साहिब ने ना जो बहादुर शाह जफर था उसकी सर्वोच्चता को स्वीकार किया था। बहादुर शाह जफर के सर्वोच्चता को इन्होंने स्वीकार किया था। अच्छा, नाना साहिब का एक और नाम मिलता है धोंधू पंत। धोंधू पंत, कई सारे पुस्तकों में ढोंढू भी लिखा हुआ होता है, ढोंढू मैंने कुछ एक जगह पर देखा था, लेकिन धोंधू पंत ही सही है, ढोंढू पंत। एक मूवी भी है ना अजय देवगन की, कोई सी मूवी है शायद, उसमें एक किसी का नाम होता है ढोंढू, ढोंढू जस्ची, इस टाइप से, तो याद रखेंगे इसको, धोंधू पंत स्पेशली याद रखना, इनका नाम था। तो अब जो नाना साहिब है खुद को कानपुर में पेशवा बना लेते हैं, घोषित कर लेते हैं। इनके मुख्य सलाहकार थे अजीमुल्ला खां। अजीमुल्ला खां, देखो जो चीजें मैं बताता हूं, जितनी भी चीजें सभी पूछी गई है। अजीमुल्ला खां ये मुख्य सलाहकार, इनके सलाहकार थे। और तात्या टोपे का नाम याद रखेंगे, प्रमुख सहयोगी थे तात्या टोपे।
तात्या टोपे, ये जो है प्रमुख सहयोगी थे। किनके? अपने जो नाना साहिब है उनके प्रमुख सहयोगी थे तात्या टोपे। अब यहां पर क्या हुआ, कब अंग्रेजों ने इसको अपने अधिकार में लिया वो हम लोग देखते हैं। तो देखिए जो कैंपबेल है जिसको लखनऊ की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, तो चूंकि जो कानपुर और लखनऊ आप लोग नक्शे में देखेंगे दोनों उत्तर प्रदेश में है, तो दोनों दूरी उतनी नहीं है, आसपास ही है दोनों, कानपुर और लखनऊ। तो जो कैंपबेल था जिसको लखनऊ की जिम्मेदारी सौंपी गई थी उसको कानपुर भी देखने को बोला गया था, देख लेना उधर जा रहा है तो दोनों को एक साथ निपटा देना इस टाइप से। तो कैंपबेल को ही यहां पर भेजा जाता है और कैंपबेल ने दिसंबर अठारह तक कानपुर पर पुनः अधिकार कर लिया था। कब तक? दिसंबर अठारह तक कानपुर पर अधिकार कर लिया था। और जो नाना साहिब थे ना, ये कानपुर से सुरक्षित निकल जाते हैं, ये ना वहां चले जाते हैं नेपाल की तराई में, मतलब नेपाल की ओर चल देते हैं। अच्छा, जो बेगम हजरत महल थी ना वो भी नेपाल में जाकर के शरण लेती हैं। तो नाना साहिब और बेगम हजरत महल इन दोनों ने नेपाल में शरण ली थी। इनको नेपाल की तराई आप लोग ध्यान रखेंगे, कई बार नेपाल की तराई या फिर नेपाल आता है तो ध्यान रखना, नाना साहिब और बेगम हजरत महल जहां कैंपबेल गया था तो ये लोग दोनों जो है सुरक्षित निकल जाते हैं। कहां पहुंच जाते हैं? नेपाल, वहां पर शरण लेते हैं दोनों। तो कैंपबेल ने दिसंबर अठारह में पुनः कानपुर पर अधिकार कर लिया। और यहां पर ना एक अंग्रेज अधिकारी का नाम याद रखेंगे, कर्नल नील। इसने बड़ा मतलब ना क्या कहेंगे अत्याचार किया था। एक तो ये किया गया कि नाना साहिब के भ्रम में बहुत सारे लोगों की हत्या की गई कि ये हो सकता है नाना साहिब, ये हो सकता है नाना साहब, पकड़ पकड़ के मारा गया। तो काफी लोगों को मारा गया, इसके अलावा और भी ऐसे ही भी मारा गया। और ये कहते हैं कि ये जो कर्नल नील है ना, इसने क्या किया कि जो कानपुर फर्श में, जमीन में, मतलब किसी घर में, किसी महल में, कहीं भी फर्श में जहां अंग्रेजों का खून गिरा हुआ था, तो उस खून को जो कि जमीन में गिरा हुआ है फर्श में, तो इसने क्या किया, जो विद्रोही थे उनको ना जीभ से चाट चाट करके साफ करने को बोला, मतलब इस टाइप से अत्याचार किया इस कर्नल नील ने। ये कानपुर में हुआ था, ध्यान रखेंगे। तो दिसंबर अठारह तक कानपुर पुनः अंग्रेजों के अधिकार में आ चुका था, तो ये ध्यान रखेंगे।